पुलिस ने पप्पी खान हत्याकान के आरोपी एक गिरफ़तार पाच की तलाश शुरू गड़वा पुलिस ने कल राद सोन पुर्वा में पप्पी खान के हत्याका उद्दोदन कटते वे बारा घंटे के अंदर एक अपराधी को गिरफ़तार कलिया जानकारी देते वे अनुमंडर पुलिस वदादीकारी अवदकुमार यादो पुलिस निरिक्षक से थाना प्रभारी राचेव कुमार सिंग ने संयुक रोप से पत्रकार वार्ता के दोरां दी जानकारी देते वे SDPO अवद कुमार यादो ने बताया कि कल शेहर के सोन पुर्वा इससे रेलवे क्रोसिंग के उस पार सोन पुर्वा निवासी पपी खान की हत्या अग्यात अपरादियों के द्वारा किया गया था इसके बाद गड़वा पुलिस अधिक्षक के निर्देशन पर खाना प्रबारी के नेतरत में एक टीम का गठन किया गया और टीम ने विविंग जगो पर चापे मारी अभियान चलाया चापे मारी अभियान के क्रम में गुप्त सूशना के अधार पर सोन पुर्वा निवासी नरेश पासवान का पुत्र कृष्णा पासवान हो उसके मामा के यहां से गिरफतार किया गया स्डिपियों ने बताया कि क्रिश्न पासवान Շसकांड में अपनी सनलिप्ता स्विकार करतेवे बताया कि उचरी मोहला निवासी शाबास खान सोन पुर्वा रेलवी क्रासिंग पार्के समीर खान जान खान उचरी निवासी बिलाई उचरी निवासी टीफू पवडियार पुलिस द्वारा तुरन सक्रित्ता दिखाते हुए उद्वेजन की दिशावब करवाई की गई और इसमें सामिल अभ्योग क्रिष्णा पस्वान के गिरफ्तारी के बाद यह सारा मामला उद्वेदन हो गया है और इसमें संलिप्त अन्य लोगों की भूमी का और नाम भी आया है यह घटना जो है पूर दुश्मनी के कारण घटित हुई है जिसमें की अपुर में हत्या हु यह लोगों को जेल जाना पड़ा था इनका मानना था कि यह वाले खांग की खत्या कान में जो जेल गया है उसके पीछे में तक पुप्पी खांग है हाग साथ ऐसी ही पड़ी खबर से जोड़े रहने के लिए आप देखते रहें ग्रीन लाइन एउस